दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOV News में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों यदि आपका अकाउंट SBI में है यानी भारतीय स्टेट बैंक में है तो आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। जी हां दोस्तों, भारतीय स्टेट बैंक ऑफ इंडिया देश की सबसे बड़ी बैंक है और भारत ने अपने ग्राहकों को सुरक्षा के लिए नए नए एडवाइजरी भी जारी करता है ताकि ग्राहकों को खाता पूरी तरीके से सुरक्षित रहे। इसके अलावा बैंक अपने ग्राहकों को नए नए ऑफर भी लॉन्च करता रहता है। जी हां दोस्तों, बैंक ने अपने मोबाइल बैंकिंग के और SBI योनो ऐप के जरिए ग्राहकों के शानदार ऑफर पेश किया है। भारतीय स्टेट बैंक द्वारा जारी किए गए ऑफर में कोई व्यक्ति आईआरसीटीसी के वेबसाइट पर रेल टिकट बुक करा सकता है और वे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के तहत ऐप के जरिए बुकिंग कराने के लिए अनेक प्रकार के गिफ्टों के फ्री में उपलब्ध कराया जाएगा, जिसमें से लगभग 5000 का क्रोमा गिफ्ट उसको उपलब्ध कराया जाएगा और SBI ग्राहकों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। जी हाँ दोस्तों, भारतीय स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने यह ट्वीट करके कहा है कि इसके अलावा क्रोमा गिफ्ट का इस्तेमाल किया जाएगा। ग्राहकों को क्रोमा गिफ्ट का कम से कम पच्चीस हजार की खरीदारी के साथ उसको दिया जा सकता है और ग्राहकों को करीबन अढ़ाई लाख का डिस्काउंट भी उपलब्ध कराया जाएगा, लेकिन यह SBI योनो ऐप के जरिए ही उपलब्ध कराएगा जिसे सभी ग्राहकों को आसानी से उपलब्ध करा सके। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राहुल गांधी पर सीधा निशाना साधा, कहा मैं भारत के लिए जिया, मेरी पचास साल की तपस्या धूल में नहीं मिला सकेंगे। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2019 के तहत बीजेपी के प्रचार में जुटे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रतापगढ़ में चुनावी सभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी पर सीधा निशाना साधा और कहा, मैं भारत माता के लिए तपस्या की है, नामदार मेरी पचास साल की तपस्या को धूल में नहीं मिला सकेंगे। जी हां दोस्तों, उन्होंने कहा कि कल तक कांग्रेस के नामदार कहते थे कि वो मोदी के लिए प्रभाव में से डरते हैं, अब वो कहने लगे हैं कि मोदी से तब तक नहीं जीत सकेंगे। मोदी की देशभक्ति पर दाग न लग जाए, नामदार कान खोलकर सुन लो, ये मोदी सोने की चम्मच लेकर के और राजा परिवार से पैदा नहीं हुआ है, ये मोदी भारत मां की धूल कंकर से पैदा हुआ है। ये मोदी पांच दशक तक बिना रुके बिना थके सिर्फ भारत माता के लिए जिया है और भारत माता के लिए तपस्या की है। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि चार चरणों के चुनाव के बाद यूपी के लोगों ने तय कर दिया है कि जीत का क्या नतीजा आने वाला है। अब पांचवें चरण से पहले अगर ये महामिलावटी लोग आपका ये उत्सव देख सकेंगे तो शायद मैदान छोड़ करके भाग जाएंगे। उन्होंने सपा बसपा पर भी सीधा हमला बोला। जी हां दोस्तों, उन्होंने कहा कि अब ये साफ हो चुका है कि समाजवादी पार्टी ने गठबंधन से के बहाने बहन मायावती को सिर्फ फायदा उठा लिया है, लेकिन अब बहन जी को समझ में आ रहा है कि क्या सपा और कांग्रेस को बहुत बड़ा खेल खेला है। अब बहन जी खुलेआम कांग्रेस और नामदार के लिए आलोचना करती है। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने इस दौरान शायराना अंदाज में भी उन्होंने विरोधियों पर सीधा निशाना साधा। उन्होंने कहा, न मैं गिरा और न मेरी उम्मीदों के मीनार गिरे, पर कुछ लोग मुझे गिराने के लिए कई बार गिरे। जी हां दोस्तों, उन्होंने कहा है कि यूपी के लोगों की मजबूत भारत के लिए मजबूत सरकार के अपने संकल्प का अडिग रहा है। मजबूत और अवसरवाद की इस महामिलावटी पर पंजा बहुत खतरनाक है। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने महामिलावटी के इस पंजे पर पांच भयानक खतरे बताए हैं। जी हाँ दोस्तों, पहला खतरा है कि भ्रष्टाचार, दूसरा खतरा अस्थिरता, तीसरा खतरा जातिवाद, चौथा खतरा वंशवाद और पांचवा खतरा कुशासन। जी हाँ दोस्तों, कांग्रेस के नामदार किसानों के जमीन पर ट्रस्ट के नाम पर कब्जा कर रहे हैं और फिर उसके हड़प लेते हैं। किसानों से जमीन लेते हैं और फैक्ट्री के नाम पर और उस पर अपने लिए नोटों की खेती करते हैं। और अमेठी में ये हुआ था या नहीं? जी हाँ दोस्तों, उन्होंने कहा है कि आज सुबह मैं पढ़ा था कि जब केंद्र में कांग्रेस की सरकार थी तब नामदार के एक बिजनेस पार्टनर को कैसे रक्षा सौदे में शामिल किया गया था। सरकार भी अपनी दोस्त और अपनी और रक्षा सौदे में बड़ी यानी नामदार के लिए मलाई का पूरा इंतजाम था। महामिलावटी वालों का इतिहास जिस देश के लिए सुरक्षा के खिलवाड़ कर रहा है, ये लोग देश के भविष्य को भी बर्बाद करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि हमने आतंकवाद की सीमा से एक बहुत हिस्सा एक समेट दिया है। ऐसा इसीलिए हो पाया है क्योंकि हम आतंकवाद पर देश के भीतर और सीमा पर दोनों जगह सीधा प्रहार कर रहे हैं। वोट के लिए हम किसी आतंकी का जात नहीं देख रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, jio लगा रही पैंतालीस हजार टावर। आपके पास यदि खाली जमीन है तो आप घर बैठे कमा सकते हैं चालीस हजार रुपए महीना। जी हाँ दोस्तों, रिलायंस jio से जुड़ करके हर महीने पच्चीस से तीस हजार रुपए कमा सकते हैं आप। अगर आपका घर दिल्ली, मुंबई जैसे मेट्रो सिटीज में है तो यहाँ पर मंथली इनकम डबल हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि रिलायंस jio अपने 4G network को मजबूत करने के लिए अगले छह महीने में पूरे देश में करीबन पैंतालीस हजार मोबाइल टावर लगाने जा रही है। ऐसे में आप भी मोबाइल टावर के लिए आवेदन कर सकते हैं। रिलायंस jio अगले चार साल में एक लाख करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट करने का प्लान है। इसके तहत ये टावर भी लगाए जा रहे हैं। इस बारे में रिलायंस jio और टेलीकॉम मिनिस्टर के बीच मीटिंग भी हो चुकी है। कंपनी जल्द ही टावर लगाने पर प्रोसेसिंग शुरू कर देगी। jio अगले साल 6 लाख करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट कर चुकी है। आपको बता दें कि पूरे देश में दो दशमलव आठ छह लाख बेस स्टेशन इंस्टॉल किए जा चुके हैं। jio ने टेलीकॉम मिनिस्टर से यह भी जानकारी दी है। jio ने कहा है कि कंपनी यूजर्स की सुविधा के लिए हर संभव प्रयास किया जाएगा, लेकिन पर्याप्त संख्या में इंटरनेशनल प्लान नहीं मिलने के चलते कम्युनिकेशन में दिक्कत आ रही है। टेलीकॉम ऑपरेटर्स जरूरत के हिसाब से इंटरकनेक्शन पॉइंट उपलब्ध नहीं करा रहे हैं, जिसके उनके नेटवर्क jio की कॉल ड्रॉप हो रही है। सूत्रों का कहना है कि jio की इस सूचना के बाद टेलीकॉम मिनिस्टर के प्रमुख टेलीकॉम ऑपरेटर्स से इंटरकनेक्शन पॉइंट का मामला सुलझा लिया जाएगा। जी हां दोस्तों, मोबाइल ऑपरेटर्स कुछ प्राइवेट कंपनियों को मोबाइल टावर लगाने का कॉन्ट्रैक्ट देती है। वाइडन्स अमेरिकन टावर कॉर्पोरेशन, भारतीय इंस्टॉलेशन, एटीएस, वायोस, जीटीएस जैसे प्राइवेट कंपनियां मोबाइल ऑपरेटर्स के बेस पर अलग अलग लोकेशन पर मोबाइल टावर लगाने का काम कर रही है। इन कंपनियों की वेबसाइट पर आप भी जाकर के आवेदन कर सकते हैं। मोबाइल टावर लगाने के लिए आपको टावर लगाने वाली कंपनी की वेबसाइट पर जाना होगा और आपको एक लिंक मिलेगा जिसको अपना नाम और एड्रेस के साथ प्रॉपर्टी के पूरी डिटेल देनी होगी। आपको बता दें कि यदि आपका प्लॉट है या छत, ओनरशिप आपके नाम है या ज्वाइंट, इसके अलावा यह बताना होगा कि प्रॉपर्टी रेसिडेंशियल है या कमर्शियल। इसके बाद आपको अपने राज्य और शहर की जानकारी देनी होगी। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, उत्तर कोरिया ने फिर की एक के बाद एक कई मिसाइलों का परीक्षण, हिल गया दक्षिण कोरिया। जी हाँ दोस्तों, उत्तर कोरिया के पूर्वी सागर से कम दूरी पर मार करने वाली कई मिसाइलों का प्रक्षेपण किया गया है।
दक्षिण कोरिया के ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ ने यह बयान जारी की है। जी हाँ दोस्तों, समाचार एजेंसी एफके के अनुसार यदि माने तो जेसीएस ने कहा है कि अज्ञात मिसाइलों को सुबह नौ बजकर छह मिनट से लेकर के नौ बजकर सत्ताईस मिनट के बीच उत्तर कोरिया के पूर्वी तट के लगे होदो प्रायद्वीप में वोनस के पास प्रक्षेपित किया गया। जेसीएस ने कहा है कि हमारी सेना उत्तर कोरिया की गतिविधियों को करीबी से देख रही है और उसने अमेरिका के साथ करीबी समन्वय के हालात पर पूरी नजर बनाई हुई है। जेसीएस के अनुसार मिसाइलों ने पूर्वी सागर में 70 से लेकर के 100 किलोमीटर की दूरी की उड़ान भरी है। जी हां दोस्तों, यह परीक्षण ऐसे समय में किया गया जब अंतर्राष्ट्रीय समुदाय कोरियाई प्रायद्वीप के परमाणु निरस्त्रीकरण को लेकर के बातचीत कर रहा है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है रफाल डील। सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में दायर किया हलफनामा, पुनर्याचिका को गलत ठहराया। जी हां दोस्तों, केंद्र सरकार की ओर से सुप्रीम कोर्ट में रफाल पर एक ताजा हलफनामा दायर किया गया है। सरकार ने अपने इस हलफनामे में कहा है कि चौदह दिसंबर दो हजार अठारह को छत्तीस रफाल जेट की खरीद पर जो फैसला दिया गया था वह सही था। अपने हलफनामे में सरकार ने कहा है कि अप्रमाणित मीडिया रिपोर्ट और अधूरी फाइल्स की पुनरावृत्ति के आधार पर यह नहीं कहा जा सकता है। सरकार की ओर से दायर की इस हलफनामे में रफाल डील की पीएमओ की ओर से कही गई निगरानी को हस्तक्षेप या फिर समानांतर बातचीत के तौर पर नहीं करार किया जा सकता है। आपको बता दें कि इस हलफनामे में यह कहा गया है कि तत्कालीन रक्षा मंत्री ने फाइल में लिखा है और ऐसा लगता है कि पीएमओ और फ्रेंच राष्ट्रपति के ऑफिस की ओर से इस पर काफी नजर रखी जा रही थी, जो कि सम्मेलन में हुई मुलाकात का नतीजा है। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच ने केंद्र सरकार की ओर से दर्ज कराए गए विरोध को खारिज कर दिया था। केंद्र सरकार ने रफाल डील पर सुप्रीम कोर्ट से फैसले आने पर पुनर्याचिका को लेकर के ऐतराज जाहिर किया था। सरकार की ओर से कहा गया था कि सुरक्षा संबंधित गोपनीय दस्तावेजों के इस तरह सार्वजनिक खुलासे देश के अस्तित्व पर खतरा है। सुप्रीम कोर्ट के रफाल सौदे के गोपनीय दस्तावेजों के परीक्षण के फैसले में रक्षा बलों की तैनाती, परमाणु प्रतिष्ठानों, आतंकवादी निरोधी उपायों आदि से संबंधित गुप्त सूचनाओं का खुलासा होने की आशंका बढ़ जाती है। सरकार के मुताबिक रफाल डील पुनर्याचिका के जरिए सौदे की चलती फिरती जांच की कोशिश की गई है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, सर्जिकल स्ट्राइक प्रधानमंत्री मोदी ने नहीं की, सेना ने की है। सेना उसकी संपत्ति नहीं है, राहुल गांधी का कहना है। जी हां दोस्तों, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी पर सीधा हमला कहा। उन्होंने पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर में जैश ए मोहम्मद के आतंकी संगठन पर की गई सर्जिकल स्ट्राइक पर कहा कि सर्जिकल स्ट्राइक को प्रधानमंत्री मोदी ने नहीं की बल्कि हिंदुस्तान की सेना ने अंजाम दिया था। राहुल गांधी ने यह भी कहा है कि भारतीय सेना प्रधानमंत्री मोदी की निजी संपत्ति नहीं है। उन्होंने कहा है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस कर प्रधानमंत्री मोदी पर सीधा निशाना उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी ने संपत सरकार के सर्जिकल स्ट्राइक का वीडियो गेम बनाकर के सेना का अपमान किया है। हम अपने सशस्त्र बलों का राजनीतिकरण नहीं करते, सेना देश की होती है, महज एक व्यक्ति की नहीं होती है। जी हां दोस्तों, उन्होंने कहा है कि आतंकवाद से सख्ती से निपटना होगा, हम मोदी सरकार की तुलना में इससे ज्यादा कड़ाई से निपटेंगे। कांग्रेस ने किसी आतंकवादी को पाकिस्तान नहीं भेजा, हम ऐसा कभी नहीं करेंगे, हमारी सरकार ने सर्जिकल स्ट्राइक की थी। राहुल गांधी ने कहा है कि बीजेपी बताए कि रोजगार के बारे में वो क्या कहती है। 22 लाख युवाओं को एक साल में रोजगार की गारंटी देता हूं। जी हां दोस्तों, न्याय योजना के अर्थव्यवस्था को बहाल करेंगे राहुल जी, सिर्फ कहने वाली बात है, करने के लिए तो सिर्फ मोदी सरकार है। जी हां दोस्तों, राहुल गांधी ने Rafel मामले में कहा है कि मैंने सुप्रीम कोर्ट से माफी मांगी है। मैं आपको बता देता हूं कि मैंने माफी क्यों मांगी, क्योंकि मैंने प्रोफेसर के बीच के टिप्पणी की थी। उन्होंने कहा है कि आतंकी मसूद अजहर के खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए।